ब्रह्मा येन कुलालवन्निर्मितब्रह्माण्डभाण्डोदरे विष्णुर्येन दशावतारगहने क्षिप्तो महासंकटे रुद्रो येन कपालपाणिपुटके भिक्षाटनं कारितः सूर्यो भ्राम्यति नित्यमेव गगने तस्मै नमः कर्मणे। जैसे कि आपने कहा, तो यह 15 अक्टूबर को हमारे Navratras जो हैं, ये शारद Navratras प्रारंभ हो रहे हैं।
आरंभ हो रहे हैं।
इस समय विक्रमी संवत 2080, आश्विन प्रवेष्टा 29, आश्विन महीने के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा, रविवार, चित्रा नक्षत्र और वैधृति योग, किंस्तुघ्न कर्ण, तदनुसार 15 अक्टूबर दक्षिणायन, दक्षिण गोल, शरद ऋतु के समय शारदीय Navratras जो हैं ये प्रारंभ हो रहे हैं। माता के सभी भक्तजन शक्ति की उपासना से अपने आगे के 6 महीनों के लिए शक्ति प्राप्त करेंगे। शक्ति उपार्जन के दिन हैं ये नौ Navratras, और ये 6 महीनों के लिए शक्ति अपनी उपासना के द्वारा ही प्राप्त करते हैं भगवती माँ से, और उनका जीवन आगे का 6 महीनों के लिए बिल्कुल सुरक्षित रहता है। Navratras उपासना जो है, शक्ति पूजा, शक्ति संचय, ये शक्ति संवर्धन के दिन है।
जी।
उस शक्ति के बल पर हम और हमारा परिवार 6 महीने के लिए सुरक्षित रहते हैं। और यदि हम विश्व के लिए कर रहे हैं या अपने देश के लिए कर रहे हैं तो पूरा विश्व या पूरा देश जो है वो व्यवस्थ मतलब एक सुरक्षित रहता है। और हमारे जीवन में जो आध्यात्मिक, आधिदैविक, आधिभौतिक ये जो ताप हैं, इनको दूर करने में भी मनुष्य समर्थ होता है।
जी।
और कायिक शरीर के द्वारा होने वाले, कायिक वाचिक वाणी के द्वारा, मानसिक मन के द्वारा और सांसर्गिक एक दूसरे के साथ संपर्क से जो भी कोई दोष हैं, वो दोष दूर करने के लिए भी हम इन दिनों का भली प्रकार से उपयोग करते हैं कि ये दोष जो हैं भली प्रकार से दूर हों और हमारी उपासना में जो भी कोई विघ्न बाधाएं हैं वो सारी की सारी दूर हों और हम अपनी उपासना को भली प्रकार से कर सकें। इस समय किसी के मन में अपनी उन्नति की भावना है कि हाँ मेरी प्रमोशन हो जाए, किसी के मन में है कि मैं अपनी एक विधान विधानसभा में जीत जाऊं, हाँ, किसी के मन में ये है मैं पास हो जाऊं, मुझे किसी मतलब अपने अपने अनेक प्रकार की जो भावनाएं और जो इच्छाएं हैं, उन इच्छाओं को पूर्ण करने के लिए चाहे वो स्त्रियाँ हैं, चाहे वो देवियाँ हैं, कन्याएं हैं, चाहे वो पुरुष हैं, चाहे वो बालक हैं, अपनी निष्ठा के मुताबिक अपने उस माँ के आगे अपना शीश नवा करके नौ दिन तक अपनी उपासना करते हैं, भक्ति करते हैं और मंत्रों का जप करते हैं, भगवती की आराधना करते हैं, कन्याओं का पूजन करते हैं, जिसके आधार पर उनका जीवन जो है वो आगे सुखमय होता है।
व्यवसाय
इस समय हमें यह कहने की एक विशेष आवश्यकता है कि जो आराधना की जाती है प्रथम नवरात्र से ही तो ये होना है।
आरंभ होता है।
पंद्रह अक्टूबर को प्रथम नवरात्र है। हमारे शास्त्र में जहाँ पर जो लिखा है कि जो चित्रा नक्षत्र और वेधृति योग जो होता है उसमें शाखारोपण या घट स्थापन, घड़े की स्थापना वहाँ पर नहीं करनी है। और उसमें लिखा है कि वेधृतो पुत्र नाशा स्यात् चित्रायाम धननाशनम। वेधृति में पुत्रों के लिए अरिष्टकार को करती है और चित्रा वेधृति में धन की नाश के लिए वो बात बढ़ती है। इसलिए हम चित्रा नक्षत्र को भी छोड़ देते हैं, वेधृति योग को भी छोड़ देते हैं। और चित्रा नक्षत्र के यदि हम उसको सारे के सारे दिन यदि वो चित्रा नक्षत्र तो पहले पाद को छोड़ करके हम शाखारोपण, खेतरी का आरोपण कर सकते हैं, घट स्थापन कर सकते हैं, लेकिन वेधृति को हमें छोड़ना होता है। इसलिए पंचांगकारों ने यह एक निर्णय दिया है कि पंद्रह तारीख पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को नवरात्र के समय दस बजकर चौबीस मिनट के बाद, दस बजकर चौबीस मिनट के बाद घट स्थापन करें।
प्रातः प्रातः।
प्रातः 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 दस बजकर चौबीस मिनट के बाद हम घट स्थापन करें और खेतरी का हम आरोपण करें, तो ये एक मुहूर्त है। अगर बाई चांस किसी प्रकार से कुछ लोग जो हैं वो इस समय उस काम में नहीं समर्थ हो सके या नहीं कर सके या घट स्थापन इस दस चौबीस के अंदर नहीं कर सकते, तो फिर एक Abhijit Mahurat होता है। Abhijit Mahurat में सब प्रकार के दोष जो हैं वो दूर होते हैं और अभिजीत में कई प्रकार के कार्यों को करने के लिए ज्योतिष शास्त्र ने एक आज्ञा दी हुई है। तो Abhijit Mahurat कब से कब तक है? तो वो है ग्यारह बजकर तिरवंजा मिनट से लेकर ग्यारह बजकर तिरवंजा मिनट से लेकर के बारह बजकर उनतालीस मिनट तक Abhijit Mahurat है। तो यदि हम दस चौबीस के बाद और Abhijit Mahurat से पहले नहीं कर सके तो Abhijit Mahurat में ही हम भली प्रकार से उस तो ये एक विशेष नियम ये था कि ये नहीं है कि सुबह सुबह ही कर दें तो वेदरीति में हमें वो शाखारोपण या घट स्थापन हो जाए, और यदि हम दस चौबीस तक नहीं कर सके हैं तो ग्यारह तिरवंजा से लेकर के बारह बजकर उनतालीस मिनट तक Abhijit Mahurat में शाखारोपण और खेतरी आरोपण करें।
उसके साथ साथ अब हमें ये एक विशेष ध्यान देने की बात यह है कि जो प्रथम नवरात्र जो है, प्रथम नवरात्र में जो सारा का सारा कार्य जो है वो भली प्रकार से हमें एक विधि विधान से करना है और अपने कक्ष को भली प्रकार से आप स्वच्छ कर लें, अपने वस्त्रों को स्वच्छ कर लें, अपने आसन को स्वच्छ कर लें, अपनी भावना को स्वच्छ कर लें, अपने विचारों को स्वच्छ कर दें और उसके बाद अपने जिस मंत्र का आपने जप करना है उसको स्पष्ट कर दें, उसमें कोई गलती ना हो। तो प्रथम नवरात्र में सबसे पहले आप प्रतिज्ञा करेंगे आप किसके लिए कर रहे हैं, चाहे कोई स्त्री कर रही है, चाहे कन्या कर रही है, बालक कर रहा है या बड़ा घर का व्यक्ति कर रहा है, तो वो अपना गोत्र वगैरह का उसका उच्चारण करके गणेश पूजन करने की प्रतिज्ञा करे कि माँ मैं आज से नवम नवरात्र तक भगवती का पूजन, आपका पूजन करने जा रहा हूँ, आपके जप पाठ इत्यादि करने जा रहा हूँ और आप इस पूजन में हमें सफलता देना। और मैं अपनी उन, कोई कोई कहेगा मैं अपनी उन्नति के लिए, अपनी प्रमोशन के लिए, अपने पास अपनी मनोकामना पूर्ण करने के लिए, तो जो भी मनोकामना है उसको पूर्ण करने के लिए वो आगे बढ़ेगा।
अपनी मनोकामना अपनी मनोकामना अनुसार।
तो उसके बाद फिर ये गणेश पूजन कर दिया। गणेश पूजन करने के बाद यवांकुर जो है वो जो जहाँ पर जो एक बनाया हुआ रेत का थड़ा या किसी ने पात्र रखा होता है, किसी ने मिट्टी का कसोरा रखा होता है, तो उसमें रेत से डाल करके यदि हो सके तो उसमें थोड़ा सा गौ का गोबर भी सूखा मिला करके या गीला उस प्रकार से मिला करके उसको रख दिया जाए। उसमें अब ये जो जौ हैं, जो पहले दिन के भिगोए हुए जौ हैं, वो उसको जा करके उसके बीच में उसका आरोपण कर दें, तो क्षेत्रीय आरोपण हो गया। इसके ऊपर अब आप घड़ का स्थापन करना है, घड़े का स्थापन करना है। घड़े का स्थापन यदि पंडित है अपने पास में तो वो तो अपनी विधि से करवा ही देगा। यदि पंडित जी नहीं है तो घड़े में तिलक है, चावल है, पुष्प है, कुशा है, सुपारी है, पंचरत्नी है, पैसा है, ये सारा कुछ उसमें डाल करके और तो उसको सभी जो नदियों का उसमें ध्यान करें, गंगा, यमुना, सरस्वती, गोदावरी, नर्मदा, सिंधु, कावेरी, जितनी भी नदियाँ हैं उन नदियों का ध्यान करते हुए जल में ये समाहित हो जाए।
शहद,
उस घड़े के ऊपर
नारियल।
जो आम के पत्ते या पंचपल्लव जो होते हैं, पंचपल्लव रख दें, नहीं तो आम के पत्ते रख दें। आम के पत्तों के ऊपर फिर एक एक कसोरा रख दें या डोना रख दें या कोई प्लेट रख दें, उस प्लेट डोने को या प्लेट को चावलों से भर दें। उसके ऊपर अब आप नारियल रखें और नारियल जो है वो आप बहुत से स्थानों पर, ये नारियल के विषय में मैंने बहुत बार कहा है और अब तो बहुत कुछ थोड़ा होने भी लगेगा, लेकिन अभी भी हम ये देखते हैं कई जगहों पर कहते हैं कि जी जल यात्रा हो गई जी, कलश यात्रा हो गई जी, और उसके ऊपर कभी उल्टे नारियल रखे हैं, कभी ऊपर की ओर मुख करके रखे हुए हैं वो नारियल, क्योंकि जहाँ तो उनको ये पता नहीं होता भी कैसे रखने कैसे नहीं रखने, जहाँ ये सोचते हैं भी इसके ऊपर हम हार रखेंगे, इसके ऊपर कपड़ा रखेंगे, अच्छा दिखाई देगा तो वो ऐसे रख दो। लेकिन नारियल का वो जो रखने का प्रकार जो है उसको थोड़ा सा ध्यान से आप फिर सोच लें, फिर सुन लें कि अधोमुखम शत्रु विवर्धनाय, यदि नारियल का मुख जो है आप नीचे की ओर रखेंगे घड़े के ऊपर तो शत्रुओं की वृद्धि होगी, आपके जो विरोधी हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। अधोमुखम शत्रु विवर्धनाय ऊर्ध्वंत, यदि आप ऊपर की ओर उसका मुख करेंगे तो बहु रोग सिद्धि, कई प्रकार के रोग जो हैं वो आपको लगेंगे। अधोमुखम शत्रु विवर्धनाय ऊर्ध्वंत वक्त्रम बहुरोग सिद्धि प्राची मुखम वित्त विनाश हेतु हो। और यदि आप उसका उत्तर की ओर उसका मुख करोगे तो वित्त के नाश के लिए होगा, धन के नाश के लिए होगा। तस्मात् शुभम सम्मुख नारिकेलम, आप जहाँ पर बैठ गए अपने कमरे में आसन पर, और आप पूर्व की ओर मुख करके बैठ गए तो जो घड़ा है, घड़े के ऊपर नारियल जो है, नारियल का मुख अपनी ओर रखिए। आप जहाँ बैठे हुए हैं तो नारियल का मुख जो है वो आपकी ओर होगा। उसके बाद उसके ऊपर चुन्नी दे दीजिए, कोई लाल वस्त्र दे दीजिए, उसके ऊपर यदि आप एक कोई हार रख दीजिए, और उसके हर रोज़ पहले शाखा का पूजन करें, उसके बाद कलश का पूजन करें।
चुन्नी हार
कलश के ऊपर जो नारियल रखा हुआ है, या नारियल किसी के पास नहीं भी हो तो उस उसको जो कलश के ऊपर जो प्लेट रखी है, डोना रखा है, उसमें सुपारी रख दें और सुपारी का हर रोज़ तिलक चावल पुष्प से पूजन करें और उसको लगा करके वो ये भगवती समय करके, तो हर रोज़ भगवती समय करके उसका पूजन करें और वो आगे बढ़ें। तो ये कलश की एक कलश घट स्थापन हुआ। उसके साथ फिर जो है जहाँ पर ये एक आवश्यक है ज्योति का पूजन। ज्योति का पूजन जो जो हम दिखाते हैं, दीपक का पूजन जो करते हैं, दीपक के पूजन को करने में भी यदि ऊपर की ओर ज्योत जा रही है, बीच में उसकी ज्योति है तो कोई चिंता की बात नहीं, लेकिन दीपक किनारे वाला है, उसमें ज्योति है तो उसका जो एक स्थान है वो एक विशेष पूर्व की तरफ उसका मुख होना चाहिए।
पूरब की तरफ़ होना।
दीपक का मुख हमेशा पूर्व की ओर ही रखें, ये ये एक विशेष रूप से ध्यान।
पूरब
तीसरी बात वहाँ पर यह है, कन्या पूजन का बड़ा विशेष महत्व है नवरात्र में, क्योंकि भगवती जो है वो कन्या स्वरूप है, तो कन्या का पूजन का, कन्या को हम भगवती समय करके, वैष्णवी समय करके, दुर्गा माता समय करके उनका पूजन करते हैं। तो कन्याओं का पूजन एक तो जहाँ पर या तो आप एक एक कन्या का पूजन हर रोज़ करें तो भी ठीक है, एक कन्या का पूजन तो शैल शैलपुत्री का हो गया, इस प्रकार से जितनी माताएं हैं क्रम से उनको उसका उस नाम से उस कन्या का पूजन कर दीजिए। और यदि नहीं तो आप यदि एक तीन तीन कन्याओं का पूजन भी कर सकते हैं। यदि आपने महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती के रूप में तीन कन्याएं प्रतिदिन आप कर सकते हैं। और यदि तीन कन्या भी नहीं, आप नौ कन्याओं का भी पूजन कर सकते हैं। नौ कन्याओं का एक साथ पूजन, नौ हर प्रतिदिन नौ कन्याओं का पूजन करें। और यदि ऐसे भी नहीं तो आप पहले दिन पहली कन्या एक कन्या का पूजन, दूसरे दिन दूसरी कन्या का, तीसरे दिन तीसरी कन्या का, चौथे दिन चौथे, नौवें दिन जो है वो नौ कन्याओं का पूजन आपका हो जाए। ये कन्याओं का पूजन जो है और उसके लिए कन्या पूजन के लिए ये कहा है कि कार्यार्थे या ज्ञानार्थे ब्राह्मणी कन्या, ब्राह्मण वर्ण की कन्या जो है वो ज्ञान की प्राप्ति करने के लिए या कार्य सिद्धि के लिए की जाए। और जयार्थे क्षत्रियोद्भवम, विजय प्राप्ति करनी है आपने, कहीं पर जीत करनी है, जीत हासिल करनी है, तो ये क्षत्रिय कन्या की, क्षत्रिय वर्ण की कन्या का आप पूजन करें। उसके बाद धनार्थे वैश्य वंशोत्थान, धन की प्राप्ति के लिए यदि आप पूजन कर रहे हैं तो वैश्य वंश महाजन वर्ण की जो कन्या है उसका आप पूजन करें। और उसके बाद सुतार्थे शूद्र वंशयाम, और यदि आपको पुत्र प्राप्ति की कामना है तो शूद्र वंश में जो पैदा हुई लड़की कन्या है उसका पूजन, उसको दुर्गा माता समय करके उसका पूजन करें। तो ये मतलब ये जिस जिस प्रकार की जो कामना है उस कामना के आधार पर उस उस वर्ण की कन्या का पूजन किया हो तो वो बहुत ही बड़ा बढ़िया होता है। उसके साथ मैं आपसे ये कहूँगा लाभदायक होगा।
लाभदायक होगा।
और उसके बाद ये है कि जो ऐसे तो हम प्रतिदिन स्नान करते हैं, लेकिन अद्भि गात्रा निशुद्ध्यन्ति, जल से तो हमारे शरीर के सारे अंग शुद्ध होते हैं। और मनः सत्य निशुद्धति, और मन जो है वो सच्चाई से शुद्ध होता है। विद्या तपोभ्याम भूतात्मा, जितने भी प्राणी जो हैं विद्या से, ज्ञान से और तपस्या से उनकी आत्माएं शुद्ध होती हैं। और बुद्धि ज्ञाने निशुद्धति, बुद्धि जो है वो ज्ञान से शुद्ध होती है। इसलिए उस ज्ञान के आधार पर हम इस पूजा में प्रवृत्त हों। और उसके बाद यदि आप ज्योति उसका प्रज्वलन करके आगे बढ़ें और आपका जो मंत्र है, चाहे वो बीज मंत्र ऐम ह्रीम क्लीम चामुंडा ये विचे, इस मंत्र का यदि आप प्रतिदिन जप करें या और कोई सर्वमंगल मांगल्य या सर्वाबाध, जिस किसी प्रकार की कामनाओं को प्राप्त करने के लिए जिस मंत्र का आपने प्रयोग करना है उसको करें और उसका जप प्रारंभ करें। जप करने के बाद वो भगवती का जो यदि आपने मूर्ति रखी हुई है कोई तो मूर्ति का पूजन करें और उसके बाद अपना एक ध्यान लगा करके, क्योंकि मन के बीच में मंत्र हो और मंत्र के बीच में मन हो और देवता अपने आप को देवता बन करके दुर्गा की उपासना कर रहे हैं तो लाल चुन्नी भी या लाल वस्त्र भी कोई ले सकते हैं और उसका पूजन कर, उसको ध्यान से उसका पूजन करें। और उसके बाद जब आपके समाप्त हो जाता है तो कन्या पूजन कर लें, एक का या तीन का या एक नौ का, इन कन्याओं का पूजन करके इस पूजा की विधि को आप प्रतिदिन करें और निश्चित ही आप अपने जो आपके जो मनोकामनाएं हैं, आपके जो सोचे हुए जो विचार हैं और जो आपकी जो इहाएँ हैं, समीक्षाएँ हैं, वो आपके और आपके परिवार की या जो भी जिस जिस जगह पर भी उस प्रकार की पूजा वो कर रहा है उसकी पूरा पूर्ण होंगी।
नौ का। मनोकामनाएं।
तो ये दुर्गा पूजन का प्रथम दिन का ये एक पहला पूजन के लिए एक विशेष बात थी। उसके बाद तो ठीक है आप रूटीन, रूटीन, हाँ, रख दीजिए, हाँ जी, हाँ।
रूटीन कोर्स में चलिए।
टेक वन अब आपके WhatsApp पर। WhatsApp करिए हाय nine seven two eight two five three six six three पर।